हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sandeep Das Gupta and welcome to Achieverly. आज हम लोग के करंट अफेयर सेशन का टॉपिक है what is grey zone warfare. इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं। Grey zone warfare topic news में क्यों है? क्योंकि भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने रिसेंटली grey zone warfare शब्द का उल्लेख किया है और कहा कि it is the latest in informal warfare. अब हम लोग grey zone warfare के बारे में समझते हैं। देखिए, grey zone warfare एक मिडिल और अनक्लियर स्पेस होता है जो इंटरनेशनल रिलेशंस में डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट और पीस के बीच में मौजूद होता है। देखिए, इसको एक वेन डायग्राम के साथ समझते हैं। मान लीजिए ये पीस है और ये वॉर है, तो पीस और वॉर के बीच में जो एरिया लाई करता है उसे ही ग्रे जोन कहते हैं। इसमें डायरेक्ट वॉर नहीं किया जाता, इसमें डिफरेंट टैक्टिक्स का इस्तेमाल करके अपने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को पूरा किया जाता है। Grey zone warfare एक ऐसे कंफ्लिक्ट को दर्शाता है जो कन्वेंशनल वॉर के थ्रेशोल्ड से नीचे आता है, मतलब इसमें वॉर नहीं होता, बट ऑब्स्क्योरिटी, डिनाइबिलिटी और कोएर्शन का सहारा लेकर अपने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को पाने का एम होता है। Grey zone warfare में विरोधी डायरेक्ट वॉर में शामिल हुए बिना अपने गोल्स को अचीव करने के लिए डिफरेंट टैक्टिक्स का सहारा लेता है, जैसे फॉर एग्जांपल साइबर अटैक्स करता है, मर्सिनरी ऑपरेशंस का सहारा लेता है, फेक न्यूज प्रोपेगेंडा फैलाता है, इकोनॉमिक कोएर्शन का सहारा लेता है, सैंक्शंस लगाता है, एक्सेट्रा। Grey zone warfare में इकोनॉमिक एक्शंस भी शामिल होते हैं, जैसे डेब्ट ट्रैप में फंसाना या फिर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाना। Grey zone warfare में अपने प्रतिद्वंदी के कमजोरी को ध्यान में रखकर गोल्स तैयार किए जाते हैं और इसका मेन एम होता है प्रतिद्वंदी को कमजोर करना, डीस्टेबलाइज करना, एक्सेट्रा। देखिए, grey zone warfare का एग्जाम्पल है साउथ चाइना सी में चाइनीज मिलिट्री का प्रेजेंस। एक दूसरा एग्जाम्पल है ताइवान को कमजोर करने के लिए ग्रे जोन स्ट्रेटेजी के तहत चाइना डिफरेंट टैक्टिक्स का इस्तेमाल करता है। यहां पे कुछ तरीके दिए हुए हैं जिससे grey zone warfare को छेड़ा जाता है। एक तरीका है साइबर ऑपरेशंस। इसमें without causing direct physical harm, यानी डायरेक्ट फिजिकल हार्म पहुंचाए बिना देश के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को, पॉलिटिकल सिस्टम्स को या फिर इकोनॉमी को टारगेट किया जाता है। इसमें डेटा को हैक किया जाता है, डेटा चोरी किया जाता है, डेटा को करप्ट कर दिया जाता है, डिसइंफॉर्मेशन को फैलाया जाता है या फिर साइबर एस्पियोनाज कंडक्ट करवाया जाता है।
दूसरा तरीका है पॉलिटिकल सबवर्जन। इसमें चुनावों को प्रभावित किया जाता है या फिर पॉलिटिकल प्रोसेस को मैनिपुलेट किया जाता है। तीसरा तरीका है मिलिट्री इंटिमिडेशन। इसमें मिलिट्री एसेट्स का यूज करके डराया जाता है कि मिलिट्री अटैक किया जा सकता है। चौथा तरीका है इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। इसमें टारगेट नेशन में पब्लिक ओपिनियन को शेप करने के लिए, विभाजन पैदा करने के लिए प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है, र्यूमर्स, फेक न्यूज फैलाए जाते हैं, सोशल मीडिया मैनिपुलेशन किया जाता है। पांचवा तरीका है इकोनॉमिक कोएर्शन। इसमें मिलिट्री एक्शन का सहारा लिए बिना किसी देश के इकोनॉमिक को वीक करने के लिए सैंक्शंस लगाए जाते हैं, ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं, फाइनेंशियल मार्केट को मैनिपुलेट किया जाता है। Grey zone warfare के नेचर को देखते हुए ऐसा लग सकता है कि grey zone warfare traditional war से हल्का है, बट grey zone warfare की यह लिमिटेड इंटेंसिटी इसको कमजोर नहीं बनाती, क्योंकि ट्रेडिशनल वॉर में वन डायमेंशन में वॉर होता है, बट grey zone warfare में कंफ्लिक्ट मल्टीपल डायमेंशंस में होते हैं। जैसे साइबर अटैक हुआ, साथ में इकोनॉमिक सैंक्शंस भी लगा, डेब्ट ट्रैप में भी फंसा, साथ में फेक न्यूज, प्रोपेगेंडा भी फैला। इसके वजह से ये सिचुएशन ओवर एस्केलेट कर सकता है, जिसकी वजह से इसे मैनेज करना एक नाइटमेयर साबित होता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम लोग का आज का लेक्चर समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। गुड डे टू एवरीवन। जय हिंद।